हेलो एवरीवन, लास्ट वीडियो में हमने जो Ashtang Hridaya का फोर्थ Chapter है रोगानुत्पादनीय अध्याय, उसके उसको पढ़ा था, स्टार्ट किया था। रोगानुत्पादनीय का मतलब क्या था? ऐसा आहार विहार जिससे रोग की उत्पत्ति नहीं हो। तो उसमें हमने पढ़े थे अधारणीय वेग, जो हमने तेरह प्रकार के वेग पढ़े थे, ठीक है। उसमें हमने अपान वायु, मतलब जितने भी तेरह प्रकार के वेग थे, अपान वायु, वीण, मूत्र, शव, त्रट, क्षुधा, निद्रा, का, श्रम, श्वास, जम्बा, अश्रु, छर्दी, रहसा, इन वेगों को धारण करने से होने वाले रोग और उनकी चिकित्सा के बारे में पढ़ा था, ठीक है। आज हम उसके आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। हमने वेगों को रोकने की सामान्य चिकित्सा भी देखी थी कि जो भी जिन वेगों से जिन वेगों को धारण करने से रोग हो रहे हैं उन वेगों को धारण नहीं करना चाहिए, और अगर उनसे होने वाली डिसीज़ को ठीक करने के लिए अनुलोमक आहार, पान, औषध और औषध आदि का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद आते हैं धारणीय वेग। धारणीय वेग क्या होता है? जिनको हमको धारण करना चाहिए, मतलब जिनको हमें कंट्रोल करके रखना चाहिए। अधारणीय में हमने देखा कि उनको हम कंट्रोल नहीं करना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। धारणीय को हमको कंट्रोल करके रखना चाहिए, ठीक है। तो क्या क्या, धार्यतु सदा वेगान हितेशी प्रत्यचेह च लोभ ईर्ष्या द्वेष मात्सर्य रागादीनाम जितेंद्रिय। इस लोक में तथा परलोक में अपना भला चाहने वाला पुरुष लोभ, ईर्ष्या, द्वेष, मत्सरता, राग, द्वेष आदि वेगों को रोकने का सदा प्रयत्न करता रहे और सदा अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त करता है, ठीक है। मतलब जो भी होता है लोभ, ईर्ष्या, मतलब किसी पे किसी पे गुस्सा करना, किसी से चिढ़ना, लालच करना, द्वेष करना, इन सब चीज़ों को ना हमें धारण करके रखना चाहिए। इन सब चीज़ों को बाहर नहीं निकालना है, मतलब हमारे मन में ये बातें आनी ही नहीं चाहिए, उनको कहीं एक कोने में छुपा के रखना है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को ना, इन सब वेगों को धारण करना है। कौन कौन से? लोभ, ईर्ष्या, द्वेष, मात्सर्य, राग आदि, और अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रखना है। तो लोभ क्या होता है यहाँ पर देख लेते हैं हम, ठीक है। लोभ इसका मिथ्यायोग हानिकारक होता है। लोभ मतलब लालच, ठीक है। जब लाभ होने लगता है तो लोभ की प्रवृत्ति बढ़ती है, ठीक है। मतलब कोई भी जैसे कुछ बिजनेस कर रहे हैं उसमें उनको फ़ायदा हो रहा है तो उनकी लालच और ज़्यादा बढ़ जाती है ना कि हाँ मुझे और चीज़ मिलेगी, तो वो लोभ है। ईर्ष्या मतलब क्या होता है? दाह, जलन, दूसरों की सफलता को देखकर दुखी होने की प्रवृत्ति, कि अगर हमारा एक फ्रेंड अगर उसके अच्छे नंबर आ रहे हैं या फिर वो किसी उस बिजनेस में उसको बहुत ज़्यादा अच्छी मंजिल पे मंजिल पे पहुंच चुका है वो, है ना, उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा हो गया है, सब लोग उसी को पूछ रहे हैं, तो हमको उसको देख के जलन हो रही है, हमको उसको देख के बुरा लग रहा है, तो ये है ईर्ष्या। मत्सरता मतलब दूसरों को दुखी देखकर प्रसन्न होना, मतलब जो हमारा कॉम्पिटिटिव है अगर उसके कम मार्क्स आ रहे हैं या फिर वो किसी तरह से भी उसको नुकसान हो रहा है और वो दुखी है, तो हमको उसको दुखी देख के बहुत अच्छा लग रहा है, यह है मत्सरता। राग मतलब विषयों में मन की आसक्ति, मतलब ऐसी चीज़ों में मन को लगाना जो अच्छा नहीं है हमारे लिए, ठीक है। और द्वेष क्या, दूसरों को हानि पहुंचाने का प्रयत्न करना, कि दूसरों का नुकसान करना कैसे ना कैसे, ठीक है। तो ये हो गया धारणीय वेग।
धारणीय वेग में ना वो भी आते हैं कि मन के वेग, वाणी और शरीर के वेग, ठीक है, तीन प्रकार के होते हैं। तो मन में क्या होता है, ये लोभ, शोक, भय, क्रोध, अभिमान, ईर्ष्या, ये सब। वाणी में क्या है कि किसी को भी कठोर वचन बोलना, आवश्यकता से ज़्यादा बोलना, चुगली करना, झूठ बोलना, ये सब वाणी के वेग है। और शरीर के वेग क्या है, किसी को मारना, चोरी करना, लाठी सोटा चलाना, लड़ाई करना, लूटना, बलात्कार करना, ये सब। तो इन सब चीज़ों को भी हमको धारण करके रखना चाहिए। तो धारणीय वेगों में हमने क्या क्या पढ़े? धारणीय वेगों में हमने तीन पढ़े, ठीक है, एक तरह से हम बोले तो मन के वेग, वाणी के वेग और शरीर के वेग। तो मन के वेगों में तो ये आ गया लोभ, ईर्ष्या, मत्सरता, राग, द्वेष। वाणी में आ गया कि किसी को भी कुछ गलत बोलना, झूठ बोलना, चुगली करना। और शरीर के वेग में मारना, पीटना, लूटना, बलात्कार करना, चोरी करना, जितने भी कुकर्म है वो सब आते हैं, ठीक है। तो ये होगा धारणीय वेग, इनको क्या करना चाहिए, धारण करके रखना चाहिए। अब उसके बाद हम देखते हैं कि हमने जो ऊपर डिसीज़ पढ़ी है तो उनको हमें ठीक करने के लिए शोधन कराना पड़ेगा। शोधन के अंदर क्या था, पंचकर्म। मतलब हमारे शरीर में रोग हो रहा है तो उसकी दो प्रकार से हम चिकित्सा कर सकते हैं, शोधन और शमन। शोधन मतलब जो भी दोष है उनको पूरा रूप से शरीर से बाहर निकाल देना, और शमन मतलब वहीं पे दबा देना, ठीक है। तो शोधन की जरूरत क्यों है? यत एत च यथा कालम मलानां शोधनं प्रति अत्यर्थ संचितास्ते ही क्रुद्धा शूरजीवित छिद्र। वात पित्त कफ तीनों दोष तथा पुरुष आदि शारीरिक मलों का उचित समय पर संशोधन करने का प्रयत्न करना चाहिए, ठीक है। उन्हें ना शरीर से बाहर निकालने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि जब दोष अत्यधिक संचित हो जाते हैं तो वे कुपित होकर जीवन भर का जीवन का विनाश कर देते हैं। इसलिए शरीर में दोषों को ज़्यादा इकट्ठा नहीं होने देना है, ठीक है। अगर वो आवश्यकता से ज़्यादा बढ़ रहे हैं तो उनको बाहर निकालना है, उनका शरीर में शोधन करना है, ठीक है। ये श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट है, अगला वाला ये हर बार पूछते हैं, ठीक है। या तो इसको फिल इन द ब्लैंक्स में दे देते हैं या फिर एक लाइन दे के बोलेंगे इसके बारे में समझाओ, ठीक है। तो संशोधन क्रम की प्रशंसा, या फिर हमको यहाँ कहीं भी अगर संशोधन के बारे में लिखना है तो हम ये वाला श्लोक ऐड कर सकते हैं। दोषा कदाचित कुप्यन्ति जीता लंघन पाचने ये तु संशोधने शुद्धा न तेषां पुनरुद्भव। मतलब क्या है, लंघन पाचन क्रियाओं से शांत किए गए दोष समय पाकर कभी पुनः कुपित हो सकते हैं, लेकिन वमन विरेचन आदि संशोधन प्रकार से शुद्ध किए हुए दोष कभी पुनः प्रकोपित नहीं होते, ठीक है। जैसे हमने किसी की चिकित्सा करी तो हमने उसको लंघन करा दिया, पाचन करा दिया, फिर कुछ थोड़ी बहुत मेडिसिन दे दी जिससे उसका डिसीज़ वहाँ पे तो ख़त्म कम हो गई, लेकिन वो डबल से होने का चांस है। लेकिन अगर हमने वमन विरेचन आदि के द्वारा हमने चिकित्सा करी तो उनके होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। मतलब ये तो होएगी ही नहीं, वो दोष कभी प्रकोपित नहीं होगा, ठीक है। तो वही कि लंघन आदि से जो दोष हमने शांत किए वो कभी भी प्रकोपित हो सकते हैं, लेकिन वमन विरेचन आदि से नहीं हो सकते, ठीक है।
अब है इसमें रसायन वाजीकरण योगों का प्रयोग। रसायन मतलब क्या था, हमने फर्स्ट चैप्टर में रसायन की परिभाषा पढ़ी थी, जो आयु को बढ़ाता है, आरोग्य बल प्रदान करता है। और वाजीकरण क्या है, जो ना वृक्षता लाता है, ठीक है, इनफर्टिलिटी को बढ़ाता है, सॉरी फर्टिलिटी को बढ़ाता है। तो रसायन और वाजीकरण योगों का प्रयोग करना चाहिए। क्यों? यथाक्रमम यथा योगम अतः ऊर्ध्वं प्रयोजयेत रसायनानि सिद्धानि वृक्ष योगाश्च कालविद। कालविद मतलब ऋतु संबंधित ज्ञान को रखने वाले चिकित्सक संशोधन कराने के बाद विधि पूर्वक क्रमशः सिद्ध शास्त्रोक्त रसायनों और वृक्ष योगों का प्रयोग कराएं। ठीक है, जैसे हमने उनका संशोधन करा दिया, संशोधन हो गया व्यक्ति का, उसके वमन विरेचन करा के हमने उसके दोषों को बाहर निकाल दिया, लेकिन उसकी वजह से उसके शरीर में थोड़ी वीकनेस वगैरह आएगी, तो हमें रसायन वाजीकरण योगों का प्रयोग करा के उसको थोड़ा उसके बल को बढ़ाना है, उसकी अग्नि को अच्छा करना है, इसलिए हमको रसायन और वाजीकरण योग का प्रयोग करना है। ठीक है, तो क्या हुआ, हमने वेगों का धारण किया जिससे डिसीज हुई, डिसीज का शमन करने के लिए हमने संशोधन करवाया, संशोधन से रोगी का बल को थोड़ा कम हो गया था, उसको बल को बढ़ाने के लिए हमने रसायन और वाजीकरण योगों का प्रयोग करा। ठीक है, अब है शोधन उत्तर चिकित्सा। शोधन उत्तर चिकित्सा, शोधन के बाद हमें क्या चिकित्सा करनी है, ठीक है। भेषज शपिते पथ्यम आहारे ग्रहणम क्रमात् शाली षष्टि गोधूम मुदक मांस घृतादिभिः हृदय दीपन भेषज्य संयोगाद संयोगाद रुचि पक्तिदे स अभ्यंग उद्वर्तन स्नान निरूह स्नेह बस्ती भी। मतलब क्या है, वमन विरेचन करा दिया, ठीक है, उससे क्या होगा, व्यक्ति का शरीर क्रश हो गया, दुर्बल हो गया, तो उसे पुष्ट करने वाला आहार विहार देना पड़ेगा। जो हमने ऊपर देखा रसायन वाजीकरण तो हमने दिया, लेकिन आहार भी कुछ ऐसा देना पड़ेगा ना जिससे उसको अच्छा लगे। तो शाली धान्य, साठी धान्य, गेहूँ, मूंग, मांस, घी आदि से बने हुए आहार देना है, ठीक है। और वह हृदय में प्रिय लगने वाले रुचि करो, आहार ऐसा हो जिसको अच्छा लगता हो, अग्नि को बढ़ाने वाले हो, औषध जैसे धनिया जीरा आदि के कारण रुचिकर और पाचन शक्ति को बढ़ाते हैं। फिर इस प्रकार की आहार विधि के साथ ही उसको अभ्यंग कराना है, उद्वर्तन मतलब ना कुछ चूर्ण वगैरह से उसके ऊपर मर्दन करना है, स्नान, निरूहण और अनुवासन बस्ती का प्रयोग करना है। तो क्या क्या करना है, शोधन के बाद ना उसका शरीर क्रश और दुर्बल हो गया तो पुष्टि करने वाला आहार देना है। तो शाली षष्ठी मूंग मांस घी से बने पदार्थ वो कैसे होना चाहिए, रुचिकर अग्निवर्धक, उनको कैसे रुचिकर अग्निवर्धक बनाएंगे, औषध द्रव्य धनिया जीरा आदि डालकर, ठीक है। और उसके साथ उनको अभ्यंग करवाना, उद्वर्तन मतलब क्या होता है, जो चूर्ण होता है उससे उसको मालिश करानी है, ठीक है, मतलब उसके ऊपर रगड़ना है। स्नान, निरूहण और अनुवासन बस्ती का प्रयोग करना है, ठीक है। बस्ती क्या एक टाइप से ऐसे बोल सकते हैं कि जो एनल रीजन है ना उससे मेडिसिन मेडिसिन को इंसर्ट कराते हैं, तो वो मेडिसिन या तो क्वाथ काढ़े के फॉर्म में भी हो सकती है या फिर स्नेह घी के फॉर्म में हो सकती है। तो जो काढ़े वाली होती है ना, क्वाथ वाली, उसको निरूह बस्ती बोलते हैं, और जो इसमें अपन घी तेल अगर इंसर्ट करवाते हैं तो वो अनुवासन बस्ती है। तो इन दोनों में से कोई सी भी बस्ती दे सकते हैं।
फिर है चिकित्सा का फल, कि हम जो चिकित्सा कर रहे हैं उसका व्यक्ति में क्या फर्क पड़ेगा। तथा स लभते शर्म सर्व पावक पाटक पाटवम धी वर्ण इंद्रिय वैमल्य वृक्षता दैर्घ्यम आयुषम। इस प्रकार का आहार, अभ्यंग, उपटन आदि से मनुष्य को सुख मिलता है। उसे सर्व पावक पाटव मतलब पाचक, भ्राजक, रंजक, आलोचक और साधक, जितने क्या है पित्त के प्रकार है, ठीक है। तो इन सब पित्त और रंजक कफ होता है ना, रंजक भी पित्त ही होता है। तो इन सब पित्त की वजह से क्या होता है, इन सब के पित्त की वृद्धि होती है, उससे अग्नि अच्छी होगी, कुशलता होगी, बुद्धि वर्ण इंद्र की निर्मलता, वृक्षता और दीर्घायु की प्राप्ति होगी। तो हमने जो चिकित्सा की है उससे क्या होगा, बुद्धि वर्ण इंद्रियों की निर्मलता, वृक्षता और दीर्घायु की प्राप्ति होती है। इसलिए शोधन के बाद हमें पुष्टिकर आहार, विहार, अभ्यंग, उपटन, स्नान, बस्ती का प्रयोग करना चाहिए। उसके बाद है आगे आगंतुज रोग, ठीक है। आगंतुज क्या होता है, जो बाहर से आ रहा है, ठीक है। रोग दो प्रकार के होते हैं, नीच और आगंतुज। तो नीच मतलब क्या होता है, नीच और शरीर में, शरीर में किसी दोष का प्रकोप होने से या फिर किसी धातु में विकृति होने से, मल में विकृति होने से अगर हमें कोई रोग हो रहा है तो वो नीच है, मतलब हमारा शरीर का खुद का पर्सनल निजी, ठीक है। और आगंतुज मतलब किसी बाहरी कारण से अगर रोग हो रहा है तो वो आगंतुज रोग है। तो आगंतुज रोग क्या है, ये भूत विष वायु अग्नि शत भंग आदि संभव राग द्वेष भयाद्याश्च ते शूर आगंतवो गदा। मतलब भूत आवेश, विष, विष का प्रयोग मतलब जो पॉइजन का प्रयोग है, फिर वायु के स्पर्श से मतलब ज़्यादा ठंडी या ज़्यादा गर्म हवा में जाने से, अग्नि द्वारा जलने से, शत घाव लगने से, भंग चोट लगने से, श्रम आदि कारणों से, ज़्यादा थकान वाला काम करने से, काम क्रोध भय शोक आदि कारणों से अगर रोग हो रहे हैं तो क्या है, आगंतुज रोग है। मतलब ऐसा कुछ भी रीज़न जो बाहर से आ रहा हो, ठीक है, अगर उनसे रोग हो रहे हैं तो वो आगंतुज रोग है। आगंतुज रोगों के बाद हमारे शरीर में डिसीज हो सकती है और हमारे शरीर में जो दोष है ना उनमें भी विकृति आ सकती है, लेकिन उनका रीज़न क्या होगा, उनका रीज़न होगा बाहरी किसी कारण की वजह से। अब निज आगंतुज रोगों का निरोध और शमन, मतलब इन रोगों को कैसे ठीक किया जाए, कैसे उनको शांत किया जाए। त्याग प्रज्ञापराध पराधानाम इंद्रिय उपशम स्मृति देश कालात्मविज्ञानम सद्व्रत शान अनुवर्तनम अथर्व विहिता शांति प्रतिकूल ग्रहार्चनम भूताद्य स्पर्शन पायो निर्दिष्टस्य पृथक पृथक अनुपत्ते समाशेन विधिरेष प्रदर्शित निज आगंतु विकाराणाम उत्पन्नानाम च शांति। मतलब क्या है, जो निज और आगंतुक जो रोग ऊपर बताए हैं हमने पढ़े हैं, ठीक है, वो उत्पन्न ही ना हो। यदि उत्पन्न हो गए तो उनकी शांति के लिए संक्षेप में चिकित्सा संबंधित, मतलब पहले तो ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारे शरीर में ऐसा कोई डिसीज़ हो ही नहीं। अगर डिसीज़ नहीं होगी तो उसको शांत करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर उत्पन्न भी हो गए तो फिर हमें क्या ध्यान रखना चाहिए, प्रज्ञापराधों का परित्याग, ठीक है, जो हम करते हैं ना धी धृति स्मृति का अयोग, अतियोग, मिथ्या योग, उनका परित्याग करना है। श्रोत आदि ज्ञानेंद्रियों को अपने वश में रखना है, ठीक है। मेरे रात दिन कैसे बीत रहे, सब बातों का ध्यान रखना है कि हम कैसे आहार विहार कर रहे हैं, हमने कैसे, हमारा नेचर कैसा हो रहा है, हमारा डाइजेशन कैसा है, नींद कैसी है, मतलब जैसे भी हमारा रात दिन निकल रहे हैं उन सब का ध्यान रखना है। देश काल शरीर मन का ठीक ठीक ध्यान ज्ञान रखना, सदाचार के अनुसार व्यवहार करना, ठीक है। और अथर्ववेद में जो शांति कही गई है उसका प्रयोग करना। तो क्या क्या है, ज्ञानेंद्रियों पर नियंत्रण रखना, प्रज्ञापराध का परित्याग, सब ध्यान रखना कि दिन रात कैसे निकल रहे, देश काल शरीर मन का ध्यान रखना और सदाचार का पालन करना। उसके बाद कुछ मंत्र, जैसे अथर्ववेद में ना कुछ मंत्र बताए गए, तो उसमें जो शांति कही गई ना उसका प्रयोग करना। वर्तमान में जो प्रतिकूल ग्रह हो, जैसे ग्रह होते हैं ना सूर्य चंद्र वगैरह, उन ग्रहों का जप पूजा पाठ होम बलिदान आदि करें ताकि ना भूत आदि का किसी प्रकार से स्पर्श नहीं हो। ये सब क्या निज और आगंतुक रोगों को रोकने की चिकित्सा। प्रज्ञापराध का परित्याग, श्रोत आदि ज्ञानेंद्रियों को अपने वश में रखना, रात दिन कैसे बीत रहे इसका ध्यान रखना, देश काल शरीर मन का ज्ञान रखना, अथर्ववेद में जो शांति कही गई उसका प्रयोग करना और जो भी ग्रह है उसकी पूजा पाठ हवन बलिदान करना, ठीक है। इसके बाद आती है शोधन योग्य ऋतुएं। तो ऋतु हमने देखी थी छः होती है, तो उनके अनुसार ही कौन सी ऋतु में कौन सा शोधन कराना है, क्योंकि हमने देखा है कि जो वेग, वेगों को धारण करने से जो रोग हो रहे हैं इनमें हमें शोधन कराना है, ठीक है। शीतोद्भव दोष चयम बसंते विशोधयन ग्रीष्म ग्रीष्मजम अभ्रकाले घनाते वार्षिकम आशु सम्यक प्राप्नोति रोगा रोगान ऋतुजान जातु। मतलब क्या है, हेमंत ऋतु में कफ का संचय होता है, हमने पहले देख लिया था हेमंत में कफ का संचय होता है, तो उसका प्रकोप को पता है बसंत में, तो उसके लिए क्या करना है हमको बस वमन कराते हैं बसंत ऋतु में, ठीक है। फिर ग्रीष्म में वात का संचय होता है, उसका प्रकोप होता है प्रावट ऋतु में, या तो उसमें लिए क्या करवाते हैं अपन, बस्ती देते हैं। फिर वर्षा में जो पित्त का संचय होता है उसका शरद ऋतु में प्रकोप होता है, तो उसके लिए हम क्या कराते हैं, विरेचन, ठीक है। तो क्या है, जो कफ का प्रकोप है बसंत ऋतु में हुआ है उसके लिए हम वमन कराएंगे, जो प्रावट में वात का प्रकोप हो उसके लिए बस्ती देंगे, और शरद में पित्त का प्रकोप हो उसके लिए हम विरेचन देंगे, ठीक है। ऐसा करता हुआ हमारा कभी भी ऋतु के कुप्रभाव में होने वाले रोग नहीं हो पाते। अगर व्यक्ति रेगुलर ऋतु के अनुसार शोधन करवाता है तो उसे किसी प्रकार का रोग नहीं होता है।
अभी स्वस्थ रहने के उपाय कि ऐसा क्या करें जिससे हम कभी रोग हो ही नहीं। ये आप लोग क्रियाशारी में जब आहार पढ़ोगे ना, वहाँ भी है कि हमें अच्छा आहार विहार करने से स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है। ये वाला श्लोक याद कर लेना। नित्यम हित आहार विहार सेवी समीक्षकारी विश्वेश शक्त दाता समसत्य पर क्षमावान आप्तोपसेवी च भवत्य रोग। मतलब क्या है, सदा हितकर आहार विहार का सेवन करना, ठीक है, किसी भी कार्य को भली भांति देख कर करना, ज्ञानेंद्रियों के विषय में आसक्त नहीं होना, मतलब अपने ज्ञानेंद्रियों पर नियंत्रण रखना, सदा सत्पात्रों को दान देना, ठीक है, सभी प्राणियों को अपने समान समझना, सत्य भाषण करना मतलब सच बोलना, क्षमा करना और आप्तजनों की सेवा करना। इन सबको करने से क्या होता है, व्यक्ति हमेशा स्वस्थ रहता है। अच्छा आहार विहार करने से, किसी भी कार्य को अच्छे भली भांति करने से, इंद्रियों पर नियंत्रण रखने से, दान देने से, अब सबको अपने समान समझना, सत्य वचन, क्षमा करना और आप्त पुरुष जो ज्ञानी पुरुष है उनकी बातों को सुनने से क्या होता है, आरोग्य की प्राप्ति होती है। तो इस चैप्टर को हमने ख़त्म कर लिया। आप इसमें कौन कौन से श्लोक याद करने हैं आप ये देख लो, ठीक है। तो सबसे पहला वाला श्लोक है ये वाला कि वेगों की संख्या कितनी होती है, दो नंबर में आ सकता है कि अधारणीय वेग कितने होते हैं उनके नाम बताइए, तो आपको ये श्लोक याद होना चाहिए। उसके बाद आता है एक वो संशोधन वाला था ना, जो दोषा कदाचित कुप्यंती जीता लंघन पाचने, ये वाला श्लोक याद करना। और एक जो सबसे लास्ट में हमने देखा कि स्वस्थ रहने के उपाय, नित्यम हित आहार विहार सेवी समीक्षकारी विश्वेश शक्त दाता समसत्य पर क्षमावान आप्तोपसेवी च भवत्य रोग। इस चैप्टर इस चैप्टर में से एक नया क्वेश्चन आता है, या तो किसी व्यक्ति को धारण करने से होने वाले रोग पूछ लेंगे, उसकी चिकित्सा पूछ लेंगे, या फिर धारणीय वेग के बारे में पूछ लेंगे, या फिर पाँच नंबर में पूरा अधारणीय वेग पूछ लेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर को आप अच्छे से पढ़िए। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.